कई hikvision का आप काम करते हैं या hikvision आपके यहाँ पे लगा हुआ है और आप DVR को स्कैन कर रहे हैं ऑनलाइन करने के लिए और वहाँ पे एरर आता है कि DVR कहीं और बाउंड है, तो कहीं वहाँ पे एक एरर आता है कि unbind कीजिए। unbind करने का एरर क्यों आता है सबसे पहले आप वो समझ जाइए। गाइस हो सकता है कि DVR पहले कहीं और लगा हो, किसी और ने अपना अकाउंट बनाया हो या फिर आपने ही, या आपके यहाँ पे जो कैमरा इंस्टॉल करने आया उसने एक अकाउंट बनाया हो। कई लोग क्या करते हैं कि अपना अकाउंट भी नहीं बनाते, वहाँ पे एक विजिटर मोड होता है और उसी से ही DVR को स्कैन करके ऑनलाइन कर देते हैं। जब तक आपका DVR चल रहा है ठीक है, लेकिन जैसे ही आपका फ़ोन चेंज होता है या आप ऐप को आप री इंस्टॉल करते हैं तो आपका अकाउंट लॉगिन नहीं होता, क्योंकि वो अकाउंट जो बाइंड हुआ है वो किसी और अकाउंट पे बाइंड हुआ है और आप अब जो कर रहे हो वो अपने यूजर नेम अपने पासवर्ड से कर रहे हो, तो ये इशू मैक्सिमम आता है। तो unbind क्यों करना पड़ता है? क्योंकि hikvision में सिक्योरिटी का मामला है। hikvision चाहता है कि अगर एक जगह पे DVR चल रहा है, सपोज कीजिए कि मैं ऑनर हूँ अपने DVR का और मैं अपने फ़ोन पे कैमरे को वॉच कर पा रहा हूँ, तो मेरे जब तक कैमरा वॉच कर रहा हूँ तब तक कोई दूसरा बंदा DVR को स्कैन करके किसी का बारकोड हो, पासवर्ड हो और वो लॉगिन कर ले। सो गाइस hikvision ने सिक्योरिटी को वीक नहीं किया हुआ कि आप कोई भी स्कैन कोड लेके या पासवर्ड लेके DVR को ऑनलाइन कर सको। hikvision ने क्या हुआ है कि आपको DVR को एक ही नंबर पे आप कर सकते हो। अगर वो चाहे पहला नंबर तो वो शेयर कर सकता है या फिर अपना हिक कनेक्ट का यूजर आईडी पासवर्ड दे सकता है ताकि आप दूसरे फ़ोन पे उसको व्यू कर सको। सो, आज मैं अपने DVR को unbind करने वाला हूं। मेरा DVR किसी और नंबर से ऐड है और मैं चाहता हूं अपना दूसरा अकाउंट बनाना और उसके थ्रू बाइंड करना अपने नए नंबर पे, ताकि पुराने जितने ही फ़ोन पे चल रहा है, अगर मेरे को सिक्योरिटी का डर भी है कि भैया पहले कौन कौन देख रहा है, किसी के फ़ोन पे चल तो नहीं रहा, तो भी गाइज आपका DVR सिक्योर हो सकता है। तो क्या करना पड़ेगा, लेके चलूंगा आपको अपने DVR की स्क्रीन पे, कहाँ पे आपको बारकोड मिलता है, फिर लेके चलूंगा आपको अपनी ऐप के अंदर मोबाइल फ़ोन में क्या सेटिंग करनी पड़ती है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलशन, आप देख रहे हैं CCTV helpline. चलते हैं पहले डिस्प्ले पे। सो गाइस आ गए हैं डिस्प्ले पे। तो जैसा आपको दिख रहा है मेरे तीन कैमरे चल रहे हैं और ये अगर मैं जाता हूँ सेटिंग के अंदर, सेटिंग का ऑप्शन कहाँ मिलता है आपको, एक कॉन्फ़िगरेशन ऑप्शन जो है आपको इस पर क्लिक करना पड़ता है। तो सबसे पहले इस पर क्लिक करते हैं। गाइज यहाँ पे आने के बाद आपको लेफ्ट हैंड पे ऑप्शन मिलता है नेटवर्क का, तो आपने नेटवर्क वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले देखना है कि आपका डीएचसीपी एनेबल होना चाहिए, इसको एनेबल कर लीजिए। ऑब्टेन डीएनएस ऑटोमेटिक एनेबल होना चाहिए, इसको एनेबल कर दीजिए। ये एनेबल करने के बाद में आपको ऑप्शन मिलता है लेफ्ट हैंड पे हिक कनेक्ट का, तो यहाँ से हिक कनेक्ट पे क्लिक कर दीजिए। सो गाइस यहाँ पे आने के बाद आप देख रहे हैं एनेबल का ऑप्शन आ रहा है, हिक कनेक्ट को एनेबल करना चाहिए आपको। एनक्रिप्शन क्या है उसके बारे में एक और वीडियो लेके आऊंगा, ये भी सिक्योरिटी से जुड़ा मामला है। और नीचे आप देख रहे हैं यहाँ से आप ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं और ये आपका स्कैन कोड है जिससे आपको DVR ऑनलाइन होता है। DVR थ्री नंबर आपके अंदर है, इस बारकोड को स्कैन करके आपका DVR प्ले होता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं स्टेटस। गाइस ये स्टेटस बहुत काम की चीज़ है, अगर ये ऑनलाइन आ रहा है तो ही आपका DVR मोबाइल फ़ोन पे प्ले होगा।
और ये वेरिफिकेशन कोड क्या है गाइस, ये भी आपके सेकंड फ़ोन पे जब आप व्यू करते हो तो सबसे अहम कड़ी निभाता है, तो इसकी भी एक वीडियो लेके आऊँगा कि ये क्या है और क्यों काम आता है। सो अभी हम देख रहे हैं कि सारे ऑप्शंस कि हमें क्या करना है। सबसे पहले इसको एनेबल करना है, एनक्रिप्शन की भी एनेबल होनी चाहिए। वेरिफिकेशन आपको नहीं पता तो इसको आप देख सकते हैं, उसकी एक वीडियो लेके आऊँगा, बट पहले फ़ोन के लिए नीड नहीं है, स्टेटस ऑनलाइन होना चाहिए और ये वाला बारकोड आपको स्कैन करना है। अब चलेंगे मोबाइल फ़ोन पे, मोबाइल फ़ोन पे क्या सेटिंग करनी पड़ती है उसको दिखाने के लिए। गाइस अगर आप unbind वाले ऑप्शन तक पहुंच चुके हैं, मतलब आप ऐप इंस्टॉल कर चुके हैं, तो मैं सिंपली अपनी ऐप ओपन करता हूं, वरना प्ले स्टोर पर आप हिक कनेक्ट सर्च करोगे तो आपकी ऐप आपको मिल जाएगी। हिक कनेक्ट से ही कीजिए, मैं प्रेफर करता हूँ, सबसे बेस्ट ऐप है hikvision की। वैसे Hilook भी है, I V M S forty five hundred भी है, लेकिन जो hikvision की ऑफिशियल ऐप है हिक कनेक्ट वो सबसे बेस्ट है। तो यहाँ पे आपको लॉगिन और रजिस्टर का ऑप्शन मिलता है, आप लॉगिन और रजिस्टर पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, पहला फ़ोन नंबर से लॉगिन करने का, दूसरा ईमेल आईडी से लॉगिन करने का। तो मैंने जो अपना अकाउंट बनाया है वो ईमेल आईडी से बनाया है। आप अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो रजिस्टर का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक करके एग्री करके राइट क्लिक करके यहाँ पे अपना ईमेल आईडी, अगर फ़ोन से जाते हैं रजिस्टर बाय फ़ोन नंबर, तो फ़ोन नंबर से भी अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन मेरा ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट किया हुआ है तो मैं चलता हूँ बैक और खोलता हूँ, यहाँ पे अपना ईमेल आईडी से लॉगिन करता हूँ। तो गाइस यहाँ पे मैं अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर कर देता हूँ और यहाँ पे डालना है पासवर्ड। तो मेरे पासवर्ड रखा होता है admin at the rate one two three, वो एंटर करके देख लेता हूँ पासवर्ड सही है मेरा, लॉगिन कर देता हूँ। तो गाइस लॉगिन हो गया, यहाँ पे कोई भी डिवाइस ऐड नहीं है। यहाँ पे ऐड डिवाइस का ऑप्शन आ गया, उस पर क्लिक कर दीजिए, कैमरा ओपन हो जाएगा। तो आपने बेसिकली क्यू आर कोड जो है लेफ्ट वाला वो आपने स्कैन करना है। गाइस स्कैन करते ही मेरे को यहाँ शो हो गया कि मेरा पहले डिवाइस बाउंड थी, उसके नंबर के कुछ एक नंबर, चार नंबर मुझे शो हो रहे हैं कि किस किस नंबर से ये डिवाइस बाउंड थी। गाइस तो इस पर आपको देखना है कि ये नंबर क्या आपका है, ये यहाँ पे ईमेल आईडी के नंबर भी लिख सकते हैं। तो आपको देखना अगर ये आपका है तो, तो आप ईजी तौर पे इस वाले आईडी से लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं पता ये नंबर किसका है, कैमरे वाले ने स्कैन किया होगा, कुछ किया होगा। तो मुझे क्या करना है, मुझे इसको unbind करना है। unbind के लिए सबसे पहला प्रोसेस ये है कि आपका वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए। जो DVR अभी राउटर से कनेक्ट है उसी उसी राउटर से आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो भी कनेक्ट होना चाहिए। अगर ये नहीं होगा, अब सपोज कीजिए मैंने इसको वाईफाई से हटा दिया है, unbind पे क्लिक करूंगा तो ये मुझे बोलेगा नेटवर्क का प्रॉब्लम है और आपका DVR और मोबाइल फ़ोन एक नेट से कनेक्ट नहीं है। तो इसको करते हैं एनेबल वाईफाई को। वाईफाई को एनेबल करने के बाद में आपके पास वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए। वाईफाई मेरा कनेक्ट हो गया है। गाइस अगेन क्लिक करते हैं unbind पे क्लिक और यहाँ पे डालना है आपको अपने DVR का पासवर्ड। तो मेरे DVR का जो पासवर्ड है वो यहाँ पे मैं एंटर कर देता हूँ। यहाँ पे आपने डालना है कैप्चा कोड, जैसे दिख रहा है वी वी एस, तीन बार वी है एक बार एस है, या फिर इसको आप क्लियर नहीं विजन हो रहा तो रिफ्रेश करने का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। जो वर्ड कैपिटल है उसको कैपिटल ही करना है, तो वी कैपिटल है, इसके बाद एट है, देन बी कैपिटल है, उसके बाद फाइव है। तो मैंने चार डाल दिए हैं और फिनिश पे क्लिक कर देते हैं।
The device is unbound from the account, मतलब जिस DVR से बाउंड थी वो हट गई है। अब आपको करना है प्लस पे क्लिक, आपने करना है स्कैन कोड को स्कैन, बारकोड को स्कैन करना है और करना है ऐड पे क्लिक। यहाँ पे आप देख रहे हैं एडिंग कंप्लीटेड, नेक्स्ट करना है। यहाँ पे आप डाल सकते हैं DVR का नाम, तो मैं रख देता हूँ DVR का नाम ऑफिस रोहिणी और करते हैं सेव पे क्लिक। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक एरर आया, इसको आस्क मी लेटर कर देते हैं और आप देख रहे हैं यहाँ पे DVR शो हो गया है। DVR पे क्लिक करते ही मेरे जो कैमरे थे वो विजिबल हो गए और जिस नंबर से पहले चल रहा था कैमरा, जो नंबर पहले बाउंड था उस नंबर से वहाँ से हट गया है। तो इस तरीके से आप अपने DVR को unbind कर सकते हैं। अब गाइस बात आती है कि आजकल एक इश्यू आ रहा है कि जो लोअर फर्मवेयर है, मतलब कि इसमें 3 पॉइंट वाले जो फर्मवेयर हैं वो unbind नहीं हो पा रहे, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको अपने DVR को अपग्रेड करना पड़ेगा। तो गाइस अपग्रेड कैसे होता है या फिर उस वाले DVR में कैसे प्रॉब्लम सॉल्व होगी, उसकी एक और वीडियो लेके आऊंगा, क्योंकि अगर वो वाला चैप्टर इसमें इंक्लूड कर दिया तो वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी। तो अगर आपको और वीडियो देखनी है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर मेरी वीडियो पसंद आती है, साथ में नोटिफिकेशन बेल है उसको भी एनेबल कर दीजिए ताकि फ्यूचर में जब भी वीडियो अपलोड करूं आप तक उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर इस वीडियो से आपकी कोई हेल्प हुई हो, आप कुछ नया सीखे हो, तो प्लीज़ लाइक बटन पे क्लिक कर दीजिए। मन में कोई भी डाउट रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में राइट कर दीजिए आपका क्वेश्चन। अगर उसके रिगार्डिंग वीडियो अवेलेबल नहीं होगी तो वीडियो बनाने की कोशिश जरूर करूंगा। Thank you so much इस वीडियो को इतना लंबा देखने के लिए। Take care.